आपका स्वागत करता हूँ एक बार फिर से IT Solution विब में और आज हम जो पढ़ने वाले हैं इस्टोरेस के बारे में पढ़ने वाले हैं केंप्यूटर इस्टोरेस के बारे में मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था सब्सक्राइब करें चार काम होते हैं जो कि सबसे पहला अगर मैं बात करों तो इन्पूट के बारे में होता है input होता है computer में data अंदर जाता है फिर उसे क्या किया जाता है उसे store किया जाता है तो वह storage के बारे में आप पढ़ने वाले हैं input में आपको पढ़ा चुका हूँ और process और output तो process के बारे में पढ़ेंगे process बहुत छोड़ा topic है उसमें हम discuss कर लेंगे इसी topic के अंदर में input पढ़ा चुका हूँ में storage पढ़ाने जा रहा हूं फिर process और फिर हम output के बारे में पढ़े चुके हैं तो अगर मैं storage की बात करूं तो storage किसे कहते हैं storage क्या जब भी हम कोई कोई भी data कोई भी document store करके सुरचित रखते हैं अपने computer के अंदर उसी को storage कहा जाता है computer में storage जो थी दो भागों में बटा गया है एक है primary storage दूसरी है secondary storage primary storage का मतलब क्या हुआ जब भी आप कोई mobile खरीते हैं तो mobile में दो प्रकार की storage आपको मिलती है एक आपको मिलता है internal storage और एक external हम जो लगाते है memory card तो internal storage को हम primary storage बोलते हैं और external storage को हम secondary storage बोलते है secondary मतलब कि दूसरा अलग से कोई बाहर से लगाया जाए तो यह जो हम primary storage की बात करें इसे memory भी बोलते हैं और memory मैंने पहले वीडियो में बताया था कि memory का हिंदी जो word है उसको हम स्मृति की नाम से जानते हैं और स्मृति मतलब होती है यादे तो storage की हम करते हैं कि storage तो storage primary storage को दो भागों में बाता इस अगर मैं बात करूंँ तो सबसे पहले स्टोड़ेज को बाटा गया है दो भागों में एक प्रैमरी इस्टोरेज को बाटा गया है जो कि यह तुब अद्युसरा रोम मैं पिछली वीडियो में रैम वॉलटाइल मेमोरी है या नहीं है इसमें से कौन सा वॉलटाइल मेमोरी है तो अगर यह कॉंसेप्ट आपको समझ में आजाए कि वॉलटाइल और नॉन वॉलटाइल होता क्या है तो आप आसानी से find out कर सकते हैं छाण सकते हैं कि volatile किसे कहते हैं और non-volatile किसे कहते हैं तो अगर हम बात करें volatile के उपर कि volatile memory होती क्या है ऐसी memory ऐसी जो भी memory होती है जिसको travel करने के लिए या फिर एक जगह से दूसरे जगह तो उसको ले जाने के लिए आपको light की जरुवत पड़े proper light रहेगा तभी वो travel कर पाएगी जैसे की RAM अगर RAM में से light को निकाल दिया जाए तो RAM क्या होता है रैम अपनी सारी चीजे भूल जाता है तो ऐसी memory जिसको travel करने के लिए हमेसा light की जरुवत पड़े उसको हम बोलते हैं volatile memory नॉन-volatile memory उसे कहते हैं जिसको travel करने के लिए light की पड़े जैसे कि अगर हम बात करें यहां पर लेज्य हार डे भ color pr松 हो गया जो भी हो memory Card हो गया अगर एक Memory Card में हम data को store करते हैं और इस टोर करके दूसरे जगा ले के जाते हैं तो store करते समय हम system में लगाते हैं फिर वहां ले जाने के बात system में लगाते हैं यानि कि बीच में का जो gap है उस समय वह memory अपनी gap नहीं होने देता जाने नहीं देता उसी को हम बोलते हैं non-volatile तो RAM एक volatile memory अगर आपसे question पूछता है कि RAM volatile memory है या नहीं तो RAM एक volatile memory है अगर मैं बात करूं RAM और ROM की तो RAM को भी दो हिस्तों में बाटा गया था ROM को भी तीन हिस्तों में बाटा गया था ROM की अगर बात करें तो SRAM और DRAM SRAM का मतलब होता है static RAM और DRAM का मतलब होता है dynamic RAM अगर मैं इसके दोनों के discuss करूं यह triple C के syllabus में इतना deeply पूछा नहीं जाता है लेकिन फिर भी अगर मैं बताओ कि SRAM का मतलब होता क्या है static RAM का मतलब होता क्या है ऐसे RAM जिससे आप बदल वह बदला नहीं जा सकता वह वैसे ही सुरक्षित आपको दिखेगा dynamic RAM जो बदलता रहता उसे को हम dynamic RAM बोलते है तो static RAM दो भागों में बाटा गया है SRAM और DRAM के दो समय आपको इसको बाठा जाता है इसको भी आप एक काम करें इसका सबसे पहले तो स्क्रिन सौर्ट ले ले जिससे आपको चाहिए सीजे लिखनी ना पड़े और आसानी से याद कर ले मैं अभी सबके फुल फॉर्म भी आपको प्रोवाइड करूंगा अगर हम बात करें रोम की तो रोम क्या है रोम आपका चार हिस्सों में बाटा जैस तीन हिस्सों में बाटा गया है पी रोम इसका पूरा नाम है रीडल dent memory प्रोग्रामेबल डीड़ोली सीडल अब मैंमोरी यी इपी रॉम का मतलब क्या है क्या इपी रोम किसको बोलते हैं उसल्सका ऑगला सारे फुल फॉर्म्स जो है मैं एक चार्ट बना करके यहां रखूंगा आप स्क्रीन सॉट ले लिजेगा जिससे आपको बिल्कुल आसान तरीके से वह याद हो सके और आपको लिखना भीना पड़े तो हम बात कर रहे थे रोम के उपर तो रोम एक नॉन वॉलाटाइल मेमोर नीटे लिए इपि रोम इलेक्ट्रोनिक ए्रेजिबल प्रोग्रामेबल रीड ओन्ली मैमरी यह फुल फॉर्म आपको सिर्फ याद करके रखना है बाकी सीचे तो वैसे ही याद हो जाती है अगर हम बात करें सेकेंडरी स्टोरेश के बारे में जैसे मैंने अब को प्रेमरी इस्टोरेज के बारे में कि secondary storage क्या होता है computer की वह storage जिसे हम बाहर से लगाते हैं जो कि permanent storage की रूप में भी आती है उसी को हम बोलते है secondary storage जो भी storage हम बाहर से लगा दे जैसे pin drive हो गया CD हो गया DVD हो गया यह जितने भी आपके storage है जो बाहर से हम लगा करके store करके रखते हैं उसी को हम बोलते है secondary storage और इसके जो है यही parts है hard disk है CD है pen drive है memory card है DVD है अगर मैं बात करूँ कि CD का full form तो compact disk DVD का full form तो digital versatile disk अभी वीडियो के लास्ट में आपको सारे full forms दे दूंगा आप screenshot ले लिजेगा जससे आपको लिखना ना पड़े और याद रहे speed test आपको जरूर देना है और आपका number सबसे ऊपर होना चाहिए तो यह जो थी यह सारी सबसे चीजे clear हो गई और अब हम बात करेंगे कि हमने क्या-क्या पढ़ लिया सबसे पहली बात हमने पढ़ लिया input हमारा खतम हो गया इंपुट मैं पढ़ा चुका हूं। ठीक, output मैं पढ़ा चुका हूं और आज मैंने आपको storage भी पढ़ा दिया अब हमें सिर्फ और सिफ स्प्रोसेस के बारे में बात करना मैं इसको वॉलटाइल वोलते हैं सब चीजे समझा चुका हूँ आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि यह सब चीजे मैं समझा चुका हूँ अब इसके नीचे मैंने एक और चीज लेखके रखा था यह आपको आसानी रहे इसलिए कि इक सिपे हाँ कंप्योटर की इक सिपे होता है मिटा रहा हूं इसके स्किनसौ ले चुकी होंगे तो केंप्यूटर की इकाई क्या है इकाई का मतलब यह होता है कि हम जब भी कोई चीज अपने घर में रखते हैं तो इसको किसी हिसाफ जैसे मान लेजिए अगर मेरे पास एक अलमारी है तो उस अलमारी की capacity होती है कि इस अलमारी में इतना ही चीज रखा जाएगा वैसे ही कंप्य में भी हर एक चीज रखने के लिए एक जगा निर्धारित की गई है कि इसमें कितना चीजें रखी जा सकती है तो एक निबल में चार बाइट होते हैं और एक बाइट में आठ बीट होते हैं आपसे ये कोश्चन हो सके ना पूछा जाए लेकिन यहां से पूछा जाता है कि एक बाइट में कितने बीट होते हैं तो एक बाइट में आठ बीट होते हैं ठीक है ना बीट से इसको बोलते हैं आठ बीट होते है के की एक किलो bit की हम एक की एक किलो ऑइट की एक कीली में हम एक हजार 24 है कि एक हजार 24बाइट रख सकते हैं रिया है सिस्टि के 1 i-2 सथिते हैं अपड आप जैसे मालेजी आपके पास एक मोबाईल जो घोटा होटा और उसमें पुरान मतलब जो पैड़ वाला मोबाइल आता है उसके अंदर इंटर्नल स्टोरेज में सिर्फ और सिर्फ कुछ के वी और कुछ सब्सक्राइबू ईसके इंटर रख सकते हैं कि न भी रख सकते हैं और बाइट करों कि 10 9 कई मोजो आपके फास जो मेंमरी कार्ड होता है वह में मेवरी काड्वाद होता है 2GB तो अगर मैं बात करूं कुछ तो एक GB में 1 GB में कितने MB होते हैं और 1 MB में कितने केबी होते हैं तो अगर यहां प听 एक हम देखता है है आपकी यग तक पूछी जाती है कि 1 byte में कितने वीट संभ से इंप्रिट कोंशिन यह है कि 2 होते हैं और सकते हैं अब हम बात करने वाले हैं प्रोसेसिंग के ऊपर की बारे में बात करें तो प्रोसेसिंग क्या है प्रोसेसिंग के दो हिस्से में बाटा गया है जो कि एक है सी यू और दूसरा है एलियो आपको ब्लॉक डियाग्रम याद होगा कि ब्लॉक डियाग्रम मैंने बनाया था यह ब्लॉक डाइग्राम जिसमें आपको सारी चीज़े डिसकुस की थी मैंने रैम होता है यहां पर यहां पर रोम होता है ठिक यहां पर इंपूट हम डेटा को इंपूट करते हैं यहां पर आपका इंपूट के बारे में स्टूरेज यूनिट के वारे में तो कम्यूटर का वह हिस्सा वह भाग प्रोसेसिंग के अगर बात करें तो कंप्यूटर का वह हिस्सा वह भाग जहां पर चीजों को समझा जाता है प्रोसेस किया जाता है उसी को हम बोलते हैं प्रोसेसिंग यूनिट अगर मैं बात करूं सी यू के बारे में तो सी यू का पूरा नाम है कंट्रोल यूनिट Ctrl सी beginnenLL जो है आपको नॉर्मल चीजों को समझनी के लिए इस्तेमाल में इस्तीमाल में ली या जाता है प्ल करें ALU की बारे में ALU का फुलफांड स्वार्ण से अर्थमाटिक लॉजिक यूनिक ये सिंफ और सिफ अंग-घढ़ती चीजों को को समझने के लिए इस्तिमाल में लिया जाता है और यह मैं चीजे आपको पहले भी बता चुका हूं तो अंगड़ती चीजों को समझने के लिए इस्तिमाल मिलिया जाता है यह